नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel 4K tech में। और आज इस वीडियोस में हम जानने वाले हैं कि आखिर आप किस प्रकार से दूसरों के वीडियोस पर रिएक्शन देके खुद का वीडियो क्रिएट कर सकते हैं और उसे किस प्रकार से एडिट कर सकते हैं। साथ ही साथ उसे अगर किसी का कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है तो उसे किस प्रकार से रिमूव भी करा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर देना और इसी प्रकार के और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले जानते हैं कि अगर आप एक रिएक्शन वीडियो शूट करते हैं तो आपको किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। तो सबसे पहले अगर आप फ़ोन से रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपके पास दो फ़ोन्स होने चाहिए। अगर आप लैपटॉप से रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपके पास एक प्रॉपर लैपटॉप और साथ ही साथ उसका जो वेबकैम है वो भी सही होना चाहिए, या फिर आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए, दूसरा आपके पास लैपटॉप्स है तब भी आपका काम चल जाएगा। तो अब चलिए जानते हैं कि आप किस प्रकार से मोबाइल फ़ोन से जो है अपनी रिएक्शन वीडियोस को शूट कर सकते हैं और उसके बाद जानेंगे कि लैपटॉप से कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे आप अगर स्मार्टफोन से करते हैं तो आप एक ही स्मार्टफोन के अंदर अपने जिस वीडियोस पर रिएक्शन देना है उसको स्टार्ट कर लीजिएगा और दूसरा जो स्मार्टफोन है उसमें किसी भी एक्सटर्नल एप्लीकेशंस को यूज़ करके अपने माइक को अटैच कर लीजिएगा। अगर आपके पास माइक नहीं है तो आप अपने नॉर्मल जो भी आपका कैमरा है फ़ोन के अंदर उसका भी यूज़ करके जो वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो जैसे आप अपने अपनी रिकॉर्डिंग से स्टार्ट करी, अभी मैं आप देख रहे हैं कि बिल्कुल मैं प्रॉपरली जो है अपने कैमरे के अंदर देख रहा हूँ, तो आपको ऐसे नहीं देखना है। जैसे कि मान लीजिएगा यहाँ पर मेरा वीडियोस है तो यहाँ पर मैं एकदम से देख रहा हूँ नीचे के लिए, उस प्रकार से आपको देखते हुए जो है वीडियोस को रिकॉर्ड करना है। आप जब भी अपनी किसी भी एप्लीकेशंस या फिर सॉफ्टवेयर से अपनी वीडियोस को एडिट कर रहे होते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अपनी जो जिस भी वीडियोस पर रिएक्शन उन्होंने दिया है उस वीडियोस को प्रॉपर जो वॉइस है उसको निकाल के अपनी वीडियोस के अंदर लगा देते हैं। तो इससे क्या होता है कि कंटेंट आईडी जो का जो क्लेम होता है उस आने के जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। तो इसको अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना है कि आप जब अपनी रिएक्शन वीडियोज़ को शूट कर रहे हैं तो वहाँ पर जो माइक आपने लगा रखा है या फिर अगर आपके पास माइक नहीं है तो आप अपनी जो सेकेंड वीडियो है जिसमें आपको प्ले करके देख रहे हैं उस वीडियोज़ को हल्के से उसका जो वॉल्यूम है उसको थोड़ा अप रखिएगा ताकि आपका जो कैमरा है उस वॉइस को कैप्चर कर सके। तो इस चीज़ से आपको काफ़ी हेल्प होने वाली है। और अगर आप एक ऐसे इन्वायरमेंट में वीडियोज़ को शूट करते हैं जहाँ पर इको ज़्यादा नहीं है, अभी आप मेरे रूम की आवाज़ देख सकते हैं, हल्की सी आपको रूम की जो इको है वो आ रही होगी, तो आप इस प्रकार से भी इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। आप अपने वॉल्यूम्स को आप रखिएगा, डायरेक्ट अपनी कैमरा से उस चीज़ को रिकॉर्ड करा लीजिएगा। कभी भी अपनी वीडियो जिस पर आप रिएक्शन दे रहे हैं उसकी डायरेक्ट वॉइस को निकाल के अपने वीडियो एडिटर के थ्रू जो है पुट नहीं करना चाहिए। साथ में आपको किस प्रकार का कंटेंट यूज़ करना है वो आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, जो पॉपुलर गाने होते हैं या फिर जैसे टी सीरीज़ वगैरह का जो म्यूज़िक है उसको अवॉइड करिएगा, थोड़ा सा बचिएगा। अब वो क्या कारण है वो आप समझ लीजिएगा। जैसे अगर आप किसी फेमस यूट्यूब चैनल्स का म्यूज़िक यूज़ करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि उनके पास कंटेंट आईडी पहले से होती है और जैसे ही आप उस चीज़ को यूज़ करते हैं तो आपके पास जो है कंटेंट आईडी का क्लेम आ जाता है और आपका चैनल जो है मोनेटाइज होने में प्रॉब्लम्स कर सकता है। तो अब आपको उस चीज़ को कैसे बचना है अगर आप यूज़ करते हैं तो आप उस चीज़ को समझ लीजिएगा।
जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप एक्सटर्नल माइक को आपका जो कैमरा है वो सपोर्ट नहीं करता है, दूसरी एप्लीकेशन यूज़ कर लीजिएगा। तो जैसे मान लीजिएगा यहाँ पर वीडियो प्ले हो रही है और आप एकदम से यहाँ से बोले तो आप अपने माइक को एडजस्टमेंट करके यहाँ पर ऐसे लगाइएगा तो कि आपकी जो वॉइस, आपकी जो वॉइस है और साथ ही साथ आपकी जो वीडियोस को प्ले होने वाली वॉइस है, उन दोनों वॉइस को वो माइक जो है वो कैप्चर कर सके। इससे क्या होगा, जब आपकी माइक जो है कैप्चर कर रहा होगा तो कॉपीराइट का जो क्लेम होता है कंटेंट आईडी का, उसका आने के जो चांसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं एज़ कंपेयर टू अगर आप डायरेक्ट वीडियो से वॉइस को एक्सट्रैक्ट करके अपने वीडियो एडिटर के थ्रू जो है पुट कर देते हैं उस वजह से, तो वहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है। तो इस प्रकार से आप वीडियोज़ की जो ऑडियो है उसको प्रॉपरली रिकॉर्ड कर लीजिएगा, ना कि उसको सीधे सीधा अपने वीडियोस में निकाल के इनपुट कर दें। और या फिर अगर आप रिकॉर्ड नहीं कर पाते हैं तो उसकी जो जो बिट रेट है उसको थोड़ा सा चेंज कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि कंटेंट आईडी का जो क्लेम है वो आने की प्रोबेबिलिटी है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। तो इस प्रकार से आप अपने वीडियोज़ को प्रॉपर रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ ही अगर आपके जो लैपटॉप से खाली रिकॉर्ड करना है, लैपटॉप है, तो आप बाकायदा जो है पूरी डिस्प्ले पर अपनी जो है स्क्रीन को प्ले करिएगा, जो भी रिएक्शंस आपको देना है। साथ में आपका जो कैमरा है उसको ओपन कर लीजिएगा और किसी भी लाइव स्ट्रीम के जो भी एप्लीकेशंस आते हैं, जैसे OBS आता है, ए टू जेड करके रिकॉर्डर आता है, उससे आराम से आप जो है अपनी रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं, अपनी स्क्रीन को कैप्चर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप जो है लैपटॉप से भी कर सकते हैं, आपको दूसरे कैमरे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं कि इस वीडियोस को आपको किस प्रकार से जो है कंटेंट को चूज करना चाहिए और किस प्रकार के कंटेंट को चूज नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ है कि देखिए, आपको किसी भी, जैसे मैंने कि आपको बताया कि जो पॉपुलर म्यूज़िक कंपनी होती हैं उनके पास कंटेंट आईडी पहले से होती है, तो बहुत जल्द से आपके पास जो है जो कंटेंट आईडी का क्लेम है वो आने के चांसेस रहते हैं। तो आप ऐसे म्यूजिक्स को ज़्यादातर हो सके तो अवॉइड कीजिएगा। जैसे वेब सीरीज़ आती हैं, वेब सीरीज़ को आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एकदम से कंटेंट आईडी क्लेम नहीं मिल पाता है। दूसरा है कि जब आप वीडियोज़ को एडिट कर रहे हैं तो उसको प्रॉपर वे में एडिट करिएगा, ऐसा नहीं है उसको छोड़ छाड़ के आपने ठीक से एडिट नहीं किया है। साथ में आपकी जो वॉइस है उस वॉइस के लिए और जो वीडियो की वॉइस है उस वॉइस के लिए दोनों में डिफरेंस रखना है। आपको अपनी खुद की जो वॉइस है उसको हाई लेवल पे रखना है और जो वीडियो की वॉइस है उसको थोड़ा सा डाउन रखना है, ताकि आपकी वॉइस जो है वो प्रॉपरली समझ में आती रहे। तो इस चीज़ों को आपको कुछ विशेष हैं जिनको आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं अगर आपके वीडियोस पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है तब आप उसे किस प्रकार से रिमूव करा सकते हैं। तो सबसे पहले जब भी आपकी किसी वीडियोस पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाता है, जब आप कंटेंट नोटिफिकेशन को सबमिट करते हैं तो प्रॉपर आपको इन्फॉर्मेशन देना है अपने कंटेंट नोटिफिकेशन के अंदर और बताना है कि ये जो वीडियोस है मैंने ऐसे किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं किया है जिससे मैं हेट फैला रहा हूँ या किसी या फिर जो क्रिएटर्स है उसको मैं किसी प्रकार की हानि पहुँचा रहा हूँ। तो इस प्रकार से आपको वो प्रॉपर जो है बताना है और साथ में बताना है कि ये वीडियोज़ मैंने क्यों यूज़ किया है। तो आप उसमें बता सकते हैं कि ये जो वीडियो है मैंने रिएक्शंस के लिए यूज़ किया है। साथ ही साथ यूट्यूब जो है वो रिएक्शंस वीडियोज़ को अलाउ करता है कि आप जो है किसी भी वीडियोज़ पर रिएक्शन दे सकते हैं। तो वहाँ से आपका जो वीडियोज़ है वो वापस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो आपको एकदम से डरना नहीं है अगर किसी की रिएक्शंस वीडियोज़ पर कॉपीराइट आ जाता है तो। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक चीज़ विशेष ध्यान रखना होगा कि जो भी बंदा आपकी वीडियोज़ पे कॉपीराइट का स्ट्राइक दे रहा है उससे आप डील भी कर सकते हैं कि भैया इस प्रकार से अपनी स्ट्राइक को हटा लीजिएगा, मैं आपको इतना जो है पैसे दे दूंगा या फिर इतना परसेंटेज मैं आपको दे दूंगा। तो वो सारी चीज़ें आपके लिए अवेलेबल होती हैं, आप वहाँ पर नेगोशिएशन कर सकते हैं। तो आप ये चीज़ भी ट्राई कर सकते हैं। दूसरा है कि अगर आपके वीडियोस के ऊपर कंटेंट आईडी क्लेम आता है तो उसे हर हालत में आपको हटवाना ही होगा, और क्योंकि अगर आप नहीं हटवाते हैं तो आपका जो भी रेवेन्यू है वो शेयर हो जाएगा उस कंपनीज़ के साथ जिसका भी कंटेंट आईडी क्लेम है। अगर नहीं हटवाते हैं तो, अगर हटवा लेते हैं तो कोई बात नहीं है। और जब आप अपने खुद से हटाते हैं तो वहाँ पर आपकी जो ऑडियो है या फिर वीडियोस है वो जो है म्यूट हो जाएगी या फिर आपको कट करना पड़ता है, तभी वो चीज़ें हट पाती हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ इसी प्रकार के और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपको इसी प्रकार के काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।